हेलो प्रेंड्स तो प्रिजमाजेट का यह वाला 254 GSM फोटो पेपर काफी फेमस है यह आपको 4x6 और A4 साइज दोनों में अवेलेबल है इसमें रेजिन कोटिंग की गई होती है जिसकी वज़े से वाटर पूप भी होता है तो बस आज की इस वीडियो में हम इसे नॉर्मल है क्या इस पेपर से इंक निकलेगी 80 सी सो लेट स्टार्ट सो यहाँ पर मैंने कंपेरिजन में लिया है नॉर्मल कॉम्प कलर का 180 GSM फोटो पेपर जोकी वाटर पूप नहीं है तो आप 180 GSM और 254 GSM में डिफरेंस देख सकते हैं तो चलिए दोनों पे पोटो प्रिंट कर ल इस वाले पेपर ने पानी को पूरी तरह से सोक लिया है अब बारी है प्रिजमा जेट की इस वाले पेपर ने पानी को बिलकुल भी एब्जॉप नहीं किया है यह वैसा का वैसा ही है अब हम इसे रगडने वाले हैं प्रिजमा जेट में रब करने पर कुछ भी नहीं हो रह नॉर्मल वाले में भी इंक नहीं निकल रहा पर इसका अपर लेयर निकल रहा है वहीं पर प्रिजमा जेट में थोड़ा सा नाखुन से प्रेसर करने पर अब यह थोड़ा सा निकल रहा है अब मैं इन्हें दूप में सुखने के लिए छोड़ देता हूं तो सुखने के बाद यह देखिए नॉर्मल पेपर सुखने के बाद किसी कामका नहीं है काफी सुखड गया है और वहीं पर प्रिजमा जेट मिल्कूल वैसा का वैसा ही है सो चलिए दोबारा प्रिजमा चट को पानी में डाल के देखते हैं इसकी इंक निकलती है या तो फिर नहीं यहाँ पर कोई इंक नहीं निकल रही है मैं बता दू कि यह फोटो HP 580 से प्रिंट की गई है तो इस प्रिंटर की इंक भी काफी सही लगी चलिए हमें आपको इसके waterproof का राज दिखा देता हूँ तो यहाँ पर यह आपको टेफलोन कोटिंग दिख रही होगी यह प्लास्टिक जैसी दिख रही है पर प्लास्टिक है नहीं तो यह रहा टेफलोन पावडर जो इसे waterproof बनाता है अब tap टेस्ट कर ले रहे हैं नॉर्मली काफ़ टेप से चिपक जाता है पर यहाँ पर तो टेप का glue काफ़ से चिपक गया है नॉर्मल पेपर में यह देखिए काफ़ का पतला सा layer टेप से चिपक गया है टीरिंग में दोनों ही फेल हुए हैं क्योंकि दोनों एक आगज मट्रियल से बने हुए हैं और कोई भी plastic material यूज नहीं हुआ है तो पूरा कमाल प्रिज्मा जेट में टेप लॉन कोटिंग का है रोडेंट लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगा चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में बाई